हेलो एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AGRI Learner's Point पर। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे Agriculturesupervisor से संबंधित लाइव टेस्ट सीरीज, तो जिसका सेकंड पार्ट यह रहने वाला है। अगर आपने पार्ट फर्स्ट को नहीं देखा है तो उसके लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, तो वहाँ से आप पार्ट फर्स्ट को भी क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। इससे पहले अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे जब भी हमारी कोई क्लास लगेगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिलता रहेगा। ओके, तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि सोयाबीन के दानों में पाया जाता है। अब यहाँ पर याद रखिएगा आपको तेल की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा, क्या क्या आपको बताना है, तेल की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा। तो सभी ऑप्शंस आप पहले देख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको कई बार मैं क्लियर आपको करा चुका हूँ, तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो जल्दी से बताएंगे कि आपका राइट आंसर क्या है कि बीस परसेंट तेल, बीस परसेंट प्रोटीन, चालीस परसेंट तेल, चालीस परसेंट प्रोटीन, बीस परसेंट तेल, चालीस परसेंट प्रोटीन, या फिर चालीस परसेंट तेल, बीस परसेंट प्रोटीन। आपका राइट आंसर क्या है जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। तो याद रखिएगा यहाँ पर अगर आपसे पूछता है कि सोयाबीन के दानों में क्या पाया जाता है या फिर कितना पाया जाता है कंपोनेंट, तो याद रखिए इसमें जो तेल पाया जाता है ये पाया जाता है ओनली फॉर ट्वेंटी परसेंट। तेल की जो मात्रा होती है सोयाबीन के दानों में ये होती है ओनली फॉर ट्वेंटी परसेंट। और अगर आपसे पूछता है प्रोटीन, तो प्रोटीन कितना पाया जाता है फोर्टी परसेंट। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम राइट आंसर की बात करेंगे तो तेल पाया जाता है ट्वेंटी परसेंट और प्रोटीन पाया जाता है फोर्टी परसेंट। तो अब यहाँ पर आप मैच कर सकते हो कि कौन सा राइट आंसर है। तो याद रखिएगा ये होता है सी ऑप्शन। ठीक है, C option is right answer, क्योंकि इसमें तेल तो पाया जाता है ट्वेंटी परसेंट और प्रोटीन पाया जाता है फोर्टी परसेंट। ठीक है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि मृदा में कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा पाया जाता है। क्या पूछा गया है कि मृदा में कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा पाया जाता है। सभी ऑप्शन आपको यहाँ पर दे रखे हैं, तो पहले देख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग राइट आंसर बताइए कि ऑक्सीजन, आयरन, एल्यूमिनियम या फिर सिलिकॉन। आपको क्या लगता है कि जो मृदा की जो सरफेस होती है, ऊपर जो लेयर होती है, इसमें सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, ऑक्सीजन, आयरन, एल्यूमिनियम या फिर सिलिकॉन। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है जो सतह होती है मृदा की, इसमें सबसे ज़्यादा, तो ये पाया जाता है ऑक्सीजन पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है, ऑक्सीजन भी याद रखिएगा तत्व के अंतर्गत ही रखा जाता है, और ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है, मृदा सतह में पाया जाता है। ठीक है, यहाँ पर वायुमंडल की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर बात की जा रही है मृदा की। तो मृदा में भी याद रखिए ऑक्सीजन ही सबसे ज़्यादा पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसमें आपसे पूछा गया है कि मृदा में कार्बनिक कार्बन मतलब ऑर्गेनिक जो कार्बन होता है ये किसका सूचक होता है।
क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझा करो, उसके अकॉर्डिंग आप राइट आंसर दिया करो। तो जल्दी से बताएंगे कि मृदा में जो कार्बनिक कार्बन पाया जाता है, जो ऑर्गेनिक कार्बन पाया जाता है, ये किसका सूचक होता है? उपलब्ध नाइट्रोजन का, उपलब्ध फास्फोरस का, उपलब्ध पोटास का या फिर उपलब्ध मैग्नीशियम का। आपको क्या लगता है कि आपका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछता है कि जो मृदा में जो ऑर्गेनिक कार्बन होता है, जो कार्बनिक कार्बन होता है, किसका सूचक होता है, तो ये होता है याद रखिएगा उपलब्ध नाइट्रोजन का सूचक होता है। किसका सूचक होता है? उपलब्ध नाइट्रोजन का सूचक होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जो कि एक काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप जरूर नोट कर ले कि गन्ने के पुष्पक्रम को क्या कहते हैं? एरो, अम्बेल, स्पेडिक्स या फिर बाली। गन्ने के पुष्पक्रम को याद रखिएगा, इन्फ्लोरेंस आपसे पूछा गया है तो जल्दी से बताएंगे कि गन्ने का जो इन्फ्लोरेंस होता है इसको किस नाम से जाना जाता है? एरो, अम्बेल, स्पेडिक्स या फिर बारी। तो याद रखिएगा जो इन्फ्लोरेंस होता है गन्ने का, इसे बोला जाता है एरो। ठीक है, इसके साथ साथ याद रखिएगा इसका सेकंड नाम होता है वो होता है ओपन पेनिकल। इसको आप जरूर नोट कर ले कि एरो का ही सेकंड नाम क्या होता है, ओपन पेनिकल भी इसे बोला जाता है। ओके, इसके साथ साथ एक और पॉइंट आप नोट कर लीजिए कि इस पुष्पक्रम का याद रखिएगा, पुष्पक्रम को तो क्या बोला जाता है, एरो बोला जाता है, लेकिन याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है कि पुष्पक्रम निकलने की जो क्रिया होती है इसे क्या बोला जाता है, याद रखिएगा कि जो पुष्पक्रम आते हैं या फिर जो निकलते हैं इसकी प्रोसेस को, इसकी क्रिया को क्या बोला जाता है, तो वो बोला जाता है एरोइंग बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एरोइंग बोला जाता है। मतलब I N G इसके जोड़ दोगे तो ये क्या हो गया यार, इसकी क्रिया होती है, पुष्पक्रम आने की जो क्रिया होती है उसे बोला जाता है एरोइंग बोला जाता है। और पुष्पक्रम को क्या बोला जाता है, ओनली फॉर एरो बोला जाता है। ठीक है, दोनों में डिफरेंस आप पता चल ही गया, एक होती है आने की क्रिया और एक होता है खुद, मतलब इन्फ्लोरेंस को एरो और एरो आने की जो क्रिया होती है उसे बोला जाता है एरोइंग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो कि भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा किस स्थान पर होती है। तो ये तो एक कॉमन क्वेश्चन है, भारत में आपने पढ़ा ही होगा, वैसे कॉमन क्वेश्चन है, आप बता दोगे तो जल्दी से बताएंगे कि सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है किस स्थान पर होती है, किस प्लेस पर होती है, मौसिनराम में, चेरापूंजी में, अंडमान में या फिर गोवा में। तो राइट आंसर क्या है जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। तो याद रखिएगा जो सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है, सबसे ज़्यादा जो रेनफॉल होती है ये कहाँ पर होती है, ये होती है मासिनराम में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मूंगफली में अंतः जुताई कब नहीं करनी चाहिए। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि कब नहीं करनी चाहिए। पहले हम सभी ऑप्शन देखेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम राइट आंसर बताएंगे। तो पहले देख लेते हैं कि फूल आने की अवस्था के समय, पेगिंग खूंटी अवस्था के समय, उगने के समय या फिर इनमें से कोई नहीं।
आपको क्या पहचाना है कि जो अंतः जुताई की जाती है इसको कब नहीं करना चाहिए। तो याद रखिएगा ऐसी कौन सी कंडीशन होती है मूंगफली में, ये होती है पैगिंग की अवस्था। क्यों? पैगिंग की मतलब होता है जो मूंगफलियाँ बनती है, अगर इसी समय हम क्या कर देंगे, अंतः जुताई कर देंगे, तो ये जो मूंगफली बनेंगी या फिर इनके जो छोटे छोटे पौध आते हैं वो क्या होंगे, वो नष्ट हो जाएंगे, वो खराब हो जाएंगे, जिससे हमारी फसल का नुकसान होगा। इसलिए हम क्या करते हैं, याद रखिएगा पैगिंग के समय कोई भी हम जुताई नहीं करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो कि कौन सा तेल हृदय रोगियों के लिए अति उत्तम माना जाता है। याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है और कई बार आपसे एग्जाम में पूछा भी गया है कि ऐसा कौन सा तेल है जिसका प्रयोग याद रखिएगा हार्ट पेशेंट के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? हार्ट जो पेशेंट होते हैं उनके लिए किया जाता है। मूंगफली का तेल, सोयाबीन का तेल, सरसों का तेल या फिर सूरजमुखी का तेल। आपको यहाँ पर पहचाना है कि जो हार्ट पेशेंट होते हैं उनको किसका तेल दिया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा हार्ट पेशेंट होते हैं तो इनको जो उपयोग करने की जो सलाह दी जाती है डॉक्टरों के द्वारा, ये दी जाती है सूरजमुखी का तेल, मतलब सनफ्लावर। जो सनफ्लावर का जो ऑयल होता है इसी को रिकमेंडेड किया जाता है डॉक्टर के द्वारा जो भी हार्ट पेशेंट होते हैं उनको, ठीक है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम जानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि संकर चावल का विकास सबसे पहले किस देश ने किया। क्या क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो हाइब्रिड राइस होता है, संकर चावल मतलब हाइब्रिड राइस, तो आपसे पूछा गया कि जो हाइब्रिड राइस है इसका सबसे पहले जो डेवलपमेंट किया गया था, जो विकास किया गया था, किस देश में किया गया था? भारत में, चीन में, अमेरिका में या फिर फ्रांस में। आपको क्या लगता है कि इसका राइट आंसर क्या होगा? शायद आपने सभी ने ये तो कॉमन है, एक ज़रूर पढ़ा होगा, क्योंकि फर्स्ट ही आपने क्रॉप पढ़ी होगी धान, तो धान में तो ये क्वेश्चन आता है, बार बार आपसे पूछा जाता है, तो जल्दी से बताएंगे आपका राइट आंसर क्या है। तो याद रखिएगा जो हाइब्रिड राइस है इसका सबसे पहले जो विकास किया गया था, जो डेवलपमेंट किया गया था, ये किया गया था चीन में। और अगर आपसे पूछता है किसके द्वारा, तो वो किया गया था याद रखिएगा युआन लोंग पिंग। किसके द्वारा किया गया था? युआन लोंग पिंग के द्वारा किया गया था। याद रहेगा हाइब्रिड राइस सबसे पहले जो विकास किया गया था चीन में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? युआन लोंग पिंग के द्वारा किया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है गोल्डन राइस का विकास इंगो पोट्राइकस ने किया था, लेकिन इसमें कौन से विटामिन की मात्रा बढ़ जाती है? आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है, आप डायरेक्टली समझ लीजिए कि गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी। तो याद रखिएगा अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछता है कि जो गोल्डन राइस है, मतलब सुनहरा जो चावल होता है, इसमें सबसे ज़्यादा जो कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो ये पाया जाता है विटामिन ए पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है? विटामिन ए पाया जाता है। इसके साथ साथ एक और पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर लीजिए कि विटामिन ए तो पाया ही जाता है, लेकिन याद रखिए विटामिन ए के भी कुछ फॉर्म होती है, कुछ रूप होता है, उनमें से सबसे ज़्यादा कौन पाया जाता है? बीटा कैरोटीन पाया जाता है।
बीटा कैरोटीन पाया जाता है। याद रखिएगा विटामिन ए और विटामिन ए में कौन सा सबसे ज़्यादा पाया जाता है? वो पाया जाता है बीटा कैरोटीन पाया जाता है। ठीक है, दोनों पॉइंट आप नोट कर लीजिए, दोनों ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जिसमें आपसे पूछा है आलू का उद्गम स्थान कौन सा है? चीन, दक्षिणी अमेरिका, उष्ण अमेरिका या फिर अफ्रीका। याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसे भी आप ज़रूर नोट कर ले कि आलू का उद्गम स्थान कौन सा है? चीन, दक्षिणी अमेरिका, उष्ण अमेरिका या फिर अफ्रीका। तो याद रखिएगा ये होता है दक्षिणी अमेरिका। आलू का उद्गम स्थान कौन सा है? दक्षिणी अमेरिका को माना जाता है। ओके, इसके साथ साथ आपको कहीं पर याद रखिएगा पेरू भी देखने को मिलेगा, तो ये दोनों ही इसके राइट आंसर होंगे। याद रखिएगा पेरू भी माना जाता है और दक्षिणी अमेरिका भी इसका माना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा है सोयाबीन का उद्गम स्थान। तो ये क्वेश्चन भी आपको कई बार मैं आपको क्लियर करा ही चुका हूँ और ये एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आजकल यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि सोयाबीन का जो ओरिजिन प्लेस है वो कहाँ पर है, या फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है या फिर प्रोटीन की मात्रा कितनी पाई जाती है। तो ये दोनों क्वेश्चन हम पहले ही कर चुके हैं फर्स्ट क्वेश्चन में। तो अब हम जानेंगे कि सोयाबीन का जो ओरिजिन प्लेस है, उत्पत्ति स्थान है, वो किसे माना गया है? चीन को, अमेरिका को, भारत को या फिर अफ्रीका को। तो याद रखिएगा अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछता है कि सोयाबीन का origin place, native place, original place या फिर नेटिव प्लेस, ठीक है, इन दोनों को आप ज़रूर नोट कर लें, क्योंकि कई बार आपको ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो कि आज के जो इंग्लिश वर्ड होता है, जो इंग्लिश वर्ड होता है उसी को आपकी हिंदी में लिख दिया जाता है और वही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, जिसमें कुछ स्टूडेंट जो कि इंग्लिश को ज़्यादा लैंग्वेज नहीं देते या फिर उसको नहीं पढ़ते हैं थोड़ा बहुत भी, तो वो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है। तो यार थोड़ा बहुत इंग्लिश टर्म होती है ना, कुछ कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो कि आपको डायरेक्टली हिंदी में पूछे जाते हैं, तो उनको आप ज़रूर फोकस कर ले। तो इसलिए मैं कोई अगर वर्ड होता है तो उसे इंग्लिश और हिंदी में दोनों में ही बताता हूँ। तो इसका रीज़न यही है क्योंकि आपको एग्जाम में दोनों ही टाइप में क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, बेशक आप बोल सकते हो कि हिंदी में हमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन अगर कोई वर्ड ऐसा है जो कि इंग्लिश से ही उठाकर हिंदी में पूछ लिया गया है, कोई इंग्लिश वर्ड है उसी को हिंदी में लिख दिया है, तो क्या करोगे आप? तो याद रखिएगा ऐसे क्वेश्चंस हर एग्जाम में आते हैं कि कोई इंग्लिश वर्ड है उसी को हिंदी में लिख लिया जाता है और डायरेक्टली वही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। इसलिए थोड़े इंग्लिश वर्ड को भी आप फोकस करो, बिल्कुल हिंदी पर ही डिपेंड मत रहो। ठीक है, तो चलिए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहले हम इसे क्लियर कर लेते हैं कि सोयाबीन का ओरिजिन प्लेस। तो याद रखिएगा सोयाबीन का जो ओरिजिन प्लेस है वो माना गया है चीन को माना गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में गन्ने की उत्पादकता सर्वाधिक है। क्या पूछा गया है? याद रखिए गन्ने की प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन नहीं है पूछा गया यहाँ पर। अब यहाँ पर एक बात आप नोट कर लीजिए कि एक होता है उत्पादन और एक होता है उत्पादकता। उत्पादकता और उत्पादन। उत्पादन होता है प्रोडक्ट, प्रोडक्शन। क्या होता है याद रखिए, उत्पादन मतलब होता है प्रोडक्शन, और उत्पादकता क्या होती है, प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी। अब इन दोनों में याद रखिए डिफरेंस होता है। उत्पादन तो होता है कि मान लीजिए जितना भी जो हेक्टेयर उनका क्षेत्रफल है उनमें सबसे ज़्यादा उत्पादन कितना हो रहा है, ठीक है, या फिर उत्पादन कितना हो रहा है उसको यहाँ पर मापते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं प्रोडक्टिविटी, तो प्रोडक्टिविटी क्या दर्शाती है, मतलब उत्पादकता कैसे ज्ञात की जाती है। तो उत्पादकता का मतलब होता है याद रखिएगा प्रति हेक्टेयर। इसमें मापा जाता है कि प्रति हेक्टेयर कितनी पैदावार हो रही है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग उत्पादकता निकाली जाती है। और उत्पादन में होता है कि कितना भी क्षेत्रफल हो उससे कोई मतलब नहीं है, बस यहाँ पर हम देख रहे हैं प्रोडक्शन। उत्पादन का मतलब है केवल प्रोडक्शन, और प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है कि प्रति हेक्टेयर ऐसा कौन सा क्षेत्र है जिसमें प्रति हेक्टेयर सबसे ज़्यादा उत्पादन हो रहा है, तो उसी को बोला जाता है उत्पादकता। ठीक है, दोनों में डिफरेंस आपको पता चल ही चुका है। तो अब याद रखिएगा जब भी अगर आपसे किसी ने पूछा है उत्पादन या फिर उत्पादकता, तो इन दोनों को आपको अलग-अलग मतलब सही से समझ के उसका राइट आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको कई बार पूछा भी गया है और इनमें आप कंफ्यूज हो सकते हो। ठीक है, इसलिए इस टर्म को करना क्लियर करना ज़रूरी था। तो अब आते हैं हमारे गन्ने की उत्पादकता पर। तो गन्ने की जो उत्पादकता है ये होती है तमिलनाडु में, सबसे ज़्यादा होती है ये होती है तमिलनाडु में। और अगर आप इसे पूछा है इसका उत्पादन, तो इसका उत्पादन याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में लिया जाता है। इसका उत्पादन तो कहाँ पर लिया जाता है, उत्तर प्रदेश में लिया जाता है, लेकिन उत्पादकता कहाँ पर है गन्ने की सबसे ज़्यादा, ये होती है तमिलनाडु में होती है। ठीक है, तो अब आपको समझ आ गया होगा कि I think मैं क्या बोलना चाहता हूँ। ठीक है, उत्पादन अलग होता है, उत्पादकता अलग होती है। उत्पादन में जितना भी उत्पादन है उसको लिया जाता है, और जो उत्पादकता है इसमें लिया जाता है कि प्रति हेक्टेयर कितना उत्पादन हो रहा है। प्रति हेक्टेयर जो उत्पादन होता है इसे उत्पादकता बोला जाता है, और ओवरऑल जो प्रोडक्शन होता है उसे बोला जाता है उत्पादन बोला जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर नहीं समझ आता है ना तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको दोबारा से बता दूंगा। ठीक है, मैंने तो शायद मेरी तरफ से तो क्लियर कर ही दिया है, आपको 3 या 4 बार बता दिया है, लेकिन अगर आपको फिर भी किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, उसका हम नेक्स्ट जो भी क्लास लगेगी उसमें हम नेक्स्ट सॉल्यूशन कर लेंगे। बस यार कमेंट ज़रूर कर दिया करो, अगर कोई दिक्कत आती है किसी भी प्रकार की तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आपके लिए हैं ना, कोई अगर प्रॉब्लम है तो सॉल्यूशन हम देंगे, बस कमेंट ज़रूर कर दिया करो। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि सरसों के फल को क्या कहते हैं। तो याद रखिएगा सरसों के फल को डायरेक्ट आप याद रखिएगा सिलिकोवा कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? सिलिकुआ कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है, तो इसे भी आप ज़रूर नोट कर ले कि सरसों के फल को सिलिकुआ कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जिसमें आपसे पूछा है आलू है एक रूपांतरित तना, एक रूपांतरित जड़, पत्ती या फिर फूल। तो आलू क्या होता है? ये भी क्वेश्चन आपको कई बार हम क्लियर भी करा चुके हैं कि आलू एक रूपांतरित तना होता है। क्या होता है? रूपांतरित तना होता है, मतलब मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम। आलू क्या होता है याद रखिएगा, मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, मतलब तने का एक रूपांतरित रूप होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जो कि एक काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपसे कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि उबड़ खाबड़ टीलों में सिंचाई की मुख्य विधि कौन सी है? बाढ़ सिंचाई विधि, फव्वारा सिंचाई विधि, बूंद बूंद सिंचाई विधि या फिर अंतः स्तर सिंचाई विधि। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है उबड़ खाबड़, उबड़ खाबड़ को इंग्लिश में बोला जाता है अंडुलेटिंग। उबड़ खाबड़ जो स्थान होते हैं उनको इंग्लिश में क्या बोला जाता है? अंडुलेटिंग। जो प्लेस होते हैं इनके लिए सिंचाई की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी होती है? तो वो होती है याद रखिएगा फव्वारा सिंचाई विधि होती है। कौन सी होती है? अंडुलेटिंग स्थान के लिए उबड़ खाबड़ या फिर टीलों के स्थान के लिए उपयुक्त सिंचाई मेथड तो होता है फव्वारा सिंचाई मेथड होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे कि चने का मुख्य कीट कौन सा होता है। तो याद रखिएगा जो बंगाल बंगा, सॉरी इस क्वेश्चन को दोबारा से देखते हैं कि चने का मुख्य कीट कौन सा होता है। ठीक है, तो सबसे पहले जो आपको नोट करने की बात है वो ये है कि चने को याद रखिएगा बंगाल ग्राम के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा चने को किस नाम से जाना जाता है? बंगाल ग्राम के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है कि चने का मुख्य कीट कौन सा होता है? तो याद रखिएगा ये होता है फली छेदक होता है। चने का मुख्य कीट कौन सा होता है? फली छेदक होता है, मतलब पोड बोरर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे कि तिल के कुल का नाम कौन सा है, मतलब तिल किस फैमिली से, किस कुल से बिलोंग करती है। तो आप सभी को पता है कि तिल का जो कुल है, याद रखिए ये क्वेश्चन भी आपसे कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि तिल का कुल तो ये होता है पेडिलिएसी होता है। कौन सा होता है? पेडिलिएसी होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि कपास के बीजों से रुई किस अम्ल के द्वारा हटाई जाती है, मतलब कपास के बीजों से रुई को अलग किस अम्ल की सहायता से किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल या फिर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो आपको क्या लगता है इसका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो कपास के बीज है इनको रुई से अलग किसकी सहायता से किया जाता है। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है तब आपको क्या याद रखना है कि सल्फ्यूरिक अम्ल की सहायता से किया जाता है। किससे किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल की सहायता से किया जाता है। और सल्फ्यूरिक अम्ल का जो प्रतीक होता है, जो सिंबल होता है, वो क्या होता है? H two S O four होता है।
H two S O four याद रखिएगा किसका प्रतीक होता है? ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का। और कपास के बीजों को रुई से अलग करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि बॉलवर्म कीड़ा किस फसल पर लगता है। याद रखिएगा कि जो बॉलवर्म होता है, जो कि एक कीट होता है, ये किस फसल में होता है, ये आपसे पूछा गया है। सभी पहले आप ऑप्शंस देख लीजिए कि धान, कपास, गेहूं या फिर मक्का। आपसे क्या पूछा गया है क्वेश्चन में कि जो बॉलवर्म होता है ये किसका कीट होता है या फिर किसमें होता है, तो ये होता है याद रखिएगा जो पिंक बॉलवर्म आपने पढ़ा होगा, तो पिंक बॉल याद रखिएगा पिंक बॉलवर्म एक मुख्य कीट होता है, किसका होता है? कपास का होता है, जो कि क्या करता है याद रखिएगा जो कपास की जो रुई होती है इसकी क्वालिटी को डैमेज कर देता है। क्या करता है? कपास की जो क्वालिटी होती है उसको डैमेज कर देता है। तो राइट आंसर क्या हुआ? बी ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा कि आर एम ओ फोर्टी किस किस किस्म होती है। तो आर एम ओ फोर्टी याद रखिए ये क्वेश्चन आपको कई बार हम क्लियर करा चुके हैं, तो इसे आप डायरेक्टली याद कैसे रखोगे? याद रखिएगा आर एम ओ, आप ये याद रखिएगा आर एम ओ का मतलब आप कुछ भी निकाल सकते हो, जैसे कि मान लीजिए राजस्थान मोठ, ठीक है, बस इसको आपको ध्यान रखना है कि जो एम ओ है इसको आपको डायरेक्टली मोठ याद रखना है। आर एम ओ फोर्टी किसकी किस्म होती है, डायरेक्ट आपको क्या याद रखना है कि राजस्थान मोठ। कैसे याद रखोगे? आर एम ओ मतलब राजस्थान मोठ, तो किसकी होती है आर एम ओ फोर्टी, ये होती है मोठ की एक उन्नतशील वेराइटी होती है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर।